नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज मैं फिर से आपके लिए एक टोटका लेकर आई हूँ जिससे आप सिर्फ एक नींबू और एक लाल पेन की मदद से किसी का भी वशीकरण बड़ी आसानी से कर सकते हैं। एक नींबू आपको चाहिए और चाहिए एक लाल पेन। सिर्फ इन दो चीज़ों से आप किसी को भी अपने तरफ सम्मोहित कर सकते हैं, किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं, उससे अपनी सारी बातें मनवा सकते हैं। सुनने में बड़ा अटपटा लग रहा होगा ना, लेकिन ये सच है कि आप सिर्फ एक नींबू से किसी को कैसे अपने वश में कर सकते हैं। जी हाँ, सिर्फ नींबू से वो इंसान आपके पास आ जाएगा और वो इंसान ये चाहेगा कि वो आपका सारा जीवन सिर्फ और सिर्फ आपके साथ ही व्यतीत करे। आप ये सोच रहे होंगे कि ये कैसे हो सकता है और इसे कैसे करें। तो दोस्तों, ये मैं आज आपको बताऊंगी कि नींबू से कैसे आप किसी भी व्यक्ति को अपने वश में कर सकते हैं और कैसे किसी भी व्यक्ति को अपना बना सकते हैं। तो आइए मैं आपको बताती हूँ कि आप किस तरह इस उपाय को कर सकते हैं। तो आपको एक नींबू लेना है और उसके साथ आपको लेना है एक लाल पेन, और लाल पेन से आपको इस पर अपना नाम लिखना है। तो मैंने जो है अपना नाम लिखा। इसके बाद मैं इस पर उसका नाम लिखूंगी जिसका मैं वशीकरण करना चाहती हूँ। तो आपको भी यही करना है, नींबू पर पहले अपना नाम लिखना है और इसके बाद आपको उस व्यक्ति का नाम लिखना है जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं, जिसका आप वशीकरण करना चाहते हैं। इसके बाद आपको नींबू को अपने हाथ पर रखना है और अपने हाथ पर रखकर एक मंत्र का जाप करना है। मंत्र है ओम काल त्रि त्रि कुरु स्वाहा। उसके बाद आपने इस नींबू को चार भागों में काटना है चाकू से और इसके बाद चारों दिशाओं में फेंक देना है। आप घर पर भी ये काम कर सकते हैं। दोस्तों, एक बात का ख्याल रखिए कि जो मंत्र मैंने आपको बताया है वो सिर्फ एक उदाहरण के तौर पर बताया है। तो आप भी गुरु माता जी को कॉल करके उनसे सिद्ध किया हुआ मंत्र ले सकते हैं। और यकीन मानिए, इस टोटके के सिर्फ एक घंटे के अंदर अंदर वो इंसान पूरी तरह से आपके वश में हो जाएगा और आपकी सारी बातें मानने लगेगा। आपकी सारी बातें वो मानने लगेगा, आपके तौर तरीकों पर चलने लगेगा। तो दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि ऐसा हो तो आप स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर कॉल करके गुरु माता जी से अपने अनुसार, अपनी राशि के अनुसार अपना मंत्र ले सकते हैं और सिर्फ उस मंत्र के जाप मात्र से आप सामने वाले व्यक्ति को अपने वश में कर सकते हैं। और दोस्तों, अगर आप किसी भी कारणवश ये कार्य करने में असमर्थ हैं, आप ये कार्य नहीं कर सकते, तो आपको फिक्र करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप ये कार्य गुरु माता को कॉल करके उनसे भी करवा सकते हैं। तो दोस्तों, बिल्कुल भी देर ना करें, जल्द से जल्द गुरु माता को कॉल करें। जय माता दी।